तीसरी चीज निगलेंसी के आरोप में सस्पेंड हो पहले जो घटना घटी चौती चीज अप्रादी के अफ्तार हो पांचमें चीज कि किसी भी परस्थिती में बिहार से लगातार जो तनौ और नफरत मौमलेंचिंग के बढ़ रहे हैं उनमात पर दाव रहा है या इस पर रोग लगे और विपक्ष के उन लोगों से मैं कहना चाहता हूँ घर गोपाल गंज रहेंगे छपरा और घटना घटित होगी शिवान तो ना सत्तापक्ष ना विपक्ष शब नदर शब गाइब समाज को अल्ला के भरोसी इस तरफ के भरोसी छोड़ देंगे जब मरो क्योंकि ने पता है यह सब्जेक्ट पॉलिटीशन के लिए नहीं है क्योंकि भौट सत्ता इसी के पर इसू ही नहीं बेटी इसू नहीं मौत इसू नहीं संपरदाइक्दा इसू नहीं मौमलेंचिंग इसू नहीं इसू है नर्सी, ओवीसी, एससी, स्वर्न, इसू है बैकवर्ड फॉर्वर्ड, हिंदू-मुसल्मा, इसू ऐसी चीज़ें बनते समाज बनाने की जिम्मेदारी इन पॉलिटीशन सत्ताप और विपक्ष के नहीं है बिहार के हलात जितने खड़ाव हैं अब मौमलन चिंग के सबाल पर पदियात्रा करना परा और मुझको लगता है कि फिर सिवान के इसी जगह से मुझे मौमलन चिंग के सबाल पर पदियात्रा सुरू करने पड़ेगा पहले बेटी के सबाल पर, अब मौमलन चिंग के सबाल पर ये इस्थिती इतने बुड़े हालाथ देश के आज मैं मानता हूं कि देश संकर्मन की दौर से गुजर रहा है देश को जिस तरीके से स्सी स्वर्म के बीच ये पॉलिटिशन नफरत में भाट रहा है दूसरी तरफ संपरदाइक्ता में ये देश के लिए बहुत ही संकट का समय है और मुझे लगता है देश टुकरे टुकरे में न बढ़ जाए इसलिए अविलम इस घटना की जाँच इस परिवार को दसलाक रुपिया मुआफजा जो बच्चे दोन चारू मढ़े हैं तीन और सस्पेंसन के साथ एफायार और महर्म और आने वाले समय में इस इलाके में इस परिशासन पर पपू यादब को भरुसा नहीं है नए परिशासन के साथ इस इलाके में अमन के लिए